हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया हैं। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं chapter3 what is government grade 6 CBSE का। तो टॉपिक्स पे जाने से पहले मैं तो पक्का आपको Government क्या होती है, जो टर्म आपने बहुत बार सुनी है, पहले उसको एक्सप्लेन करूंगी आखिर क्यों, वाई, क्यों चाहिए Government। फिर हम बात करेंगे लेवल्स ऑफ Government की, laws and the Government, laws क्या होते हैं पहले उसे समझेंगे, फिर टाइप्स ऑफ Government करेंगे और डेमोक्रेटिक Government करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, जिसे हम कहते हैं Government क्या होती है। Government का मतलब होता है एक तरीके से कुछ ग्रुप ऑफ पीपल, ये देखिए ऐसे, ठीक है, कुछ लोग, कुछ हमारे लीडर्स, कुछ हमारे रूलर्स, कुछ हमारे रिप्रेजेंटेटिव, कुछ भी नाम आप दे लीजिए, ये लोग जिनके पास अथॉरिटी है, असल में अथॉरिटी है एक पूरी कंट्री को चलाने की, उस पूरी कंट्री को गवर्न करने की, उसे हम क्या बोलते हैं? Government बोलते हैं। बट आखिर ये Government क्यों चाहिए होती है? अरे यार, आपको पता तो है इंडिया इतना वास्ट कंट्री है, कभी ना कभी कुछ ना कुछ हर सेक्शन से डिमांड आती रहती है। कभी तमिलनाडु के लोग कुछ बोल देते हैं, कभी पंजाब के लोग कुछ बोल देते हैं, कभी गुजरात से कोई डिमांड आ जाती है। कैसे संभालें इतना सब कुछ? तो हमें क्या चाहिए, यहाँ के लोग अगर मानते हैं तो यहाँ के नहीं मानते, यहाँ के मान जाते हैं तो यहाँ के अड़ जाते हैं। तो Government तो चाहिए ही चाहिए, बट किस किस चीज की वजह से चाहिए? Why do we need Government? आप सोचिए, पहले कुछ आंसर करते हैं, वाई, वाई Government, क्यों? देखिए, सबसे पहले पूरी कंट्री के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने के लिए Government चाहिए। वो डिसीजंस कैसे हो सकते हैं? अरे रोड्स बनवानी है, लोगों से पैसा इकट्ठा करते हैं, टैक्स, स्कूल्स बनवाने हैं, लोगों से पैसा इकट्ठा करते हैं। सेकंड, प्राइस चेक करना, असेंशियल कमोडिटीज का, अनियन का प्राइस चेक करना, आपके चिप्स के पैकेट के रेट तो नहीं बढ़ गए, 20 रुपए से सीधा 100 रुपया तो नहीं हो गया, पॉकेट मनी भारी पड़ेगी ना, तो वो प्राइस चेक करना। फिर उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी सब लोगों को रीजनेबल रेट पे अवेलेबल कराना कि भाई सबके घर में बिजली है या नहीं है, ये तो कुछ कारण हुए। उसके अलावा बहुत सारे प्रोग्राम्स लॉन्च करना, वो प्रोग्राम्स किसकी हेल्प करने के लिए? टू हेल्प पुअर पीपल, उन लोगों को भी तो हेल्प करनी चाहिए, उनको एम्प्लॉयमेंट देनी है, नरेगा लॉन्च करना है, कितने सारे प्रोग्राम्स हैं। उसके अलावा हमें क्यों Government चाहिए? अरे पोस्टल सर्विस चलानी है या नहीं चलानी, रेलवेज चलाने हैं या नहीं चलाने, वो तो सरकार ही चला रही है, हमारी कोई तो ऑर्गेनाइजेशन चाहिए। उसके अलावा हमें हमारे बॉर्डर्स पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, ठीक है, हमारी आर्मी लगी हुई है, हमारी नेवी हमारे सी में लगी हुई है, पानी में हमारी प्रोटेक्शन करने के लिए। अब प्रोटेक्शन तो हो गई है। उसके अलावा हमारी नेबरिंग कंट्रीज, या फिर आप कह लो डिस्टेंट कंट्रीज के साथ, अदर कंट्रीज के साथ रिलेशंस बनाना। आपके भी तो रिश्तेदार होंगे, इंडिया के क्यों नहीं हो सकते रिलेशंस रिश्तेदार, ठीक है। फिर ये प्रोवाइड करना कि हर सिटीजन जो है वो भूख, कोई भी भूखा ना सोए, उसको हेल्थ केयर मिले, उसको अच्छी आ, से अच्छा एजुकेशन फैसिलिटी मिले, उसे दो वक्त का खाना मिले, वो सब कुछ प्रोवाइड करना। अभी तो रुकिए, अरे नहीं नहीं, अभी तो और बताती हूँ। लेट्स से कोई नेचुरल डिजास्टर हो जाता है, अर्थक्वेक आ गया, सुनामी आ जाता है, कोई भी, तो लोगों को उस टाइम पे खाना पहुंचाना, उनको वहां से निकालना उस जगह से। और तो और दो स्टेट्स के बीच में अगर लड़ाई हो जाती है या किसी भी बंदे ने कोई क्राइम कमिट कर दिया, तो क्रिमिनल से आप लोगों को बचाना, ठीक है। तो क्रिमिनल से बचने के लिए तो मुझे पता है पक्का पक्का कोर्ट ही जाएंगे। तो मानिए जो Government है, Government के अंदर ही ये कोर्ट आता है, मतलब एक पार्ट है, Government और कोर्ट इकट्ठे चलते हैं, इसको पार्ट माना जाता है। तो आप सोच रहे होंगे अरे मैम इतना सब कुछ अकेली Government कैसे कर रही है? तो अभी तो मैंने आपको पहले ही ड्रॉ करके बता दिया कि Government में एक बंदा नहीं होता, ये पूरा जैसे आपका स्कूल एक इंस्टीट्यूशन है, वैसे ही एक इंस्टीट्यूशन के तरीके से रन कर रही होती है, जिसमें बहुत सारे लोग हैं, इकट्ठे काम कर रहे होते हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर लोग एक दूसरे को हेल्प करते हैं कंट्री को रन करने के लिए, ठीक है। और जब वो लोग हमारी कंट्री को रन करने के लिए आ, कुछ चीजें बनाते हैं, वो जो चीजें बनाते हैं उसको हम बोलते हैं रूल्स। अब आपको पता है रूल्स तो ज्यादातर पार्लियामेंट में बनाए जाते हैं। अगर मैं सेंटर की बात करूं तो पार्लियामेंट में रूल्स तो बनाए जाएंगे, सबके लिए होते हैं। ऐसा नहीं कि कल को उठ के एस आर के बोले भाई अपन एस आर के हम नहीं मानेंगे, कल को सलमान खान बोले हम तो सलमान खान है भाई, हम ये रूल नहीं मानेंगे। जितने भी लोग हैं सबको वो रूल्स मानने पड़ते हैं। और ये रूल्स जो हैं ये बेसिकली आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, आपकी सिक्योरिटी के लिए, आपकी प्रोटेक्शन के लिए ही बनाए जाते हैं आपके लीडर्स के द्वारा। अब ये रूल्स क्या होते हैं, ठीक है, ये भी आपको बता देते हैं। रूल का मतलब आप ये कह लीजिए एक तरीके का कमांड दे दिया, ठीक है, एक तरीके का कमांड दे दिया कि सबने ये मानना ही मानना है, या आप कह लो एक तरीके का ऑर्डर दे दिया कि सबने मानना ही मानना है, ऐसे नहीं है कि नहीं मानना, ठीक है। तो कोई रूलिंग दे दी, कोई ऑर्डर दे दिया, कोई कमांड दे दी ताकि सब लोग सिक्योर फील करें और हम उसको माने भी। अगर नहीं मानेंगे तो तो डंडा पड़ेगा, जेल भी जाना पड़ सकता है। जैसे आपकी Class में रूल है, मैम बोलती है बच्चों pin drop silence, copies maintain करो, क्लास वर्क करो, होमवर्क करो, अगर नहीं करते तो डायरी में नोट चला जाता है ना मम्मी पापा के पास, एक रूल है।
पेरेंट्स को पता होना चाहिए बच्चा क्या कर रहा है। तो ये रूल्स ना केवल बनाए जाते हैं, ना केवल फ्रेम किए जाते हैं, बल्कि इनको एनफोर्स भी किया जाता है, मतलब इनको इम्प्लीमेंट भी किया जाता है, वो भी सरकार का काम है। तो देखिए कितने काम करती है। रूल्स बनाना सरकार अपने लोगों की प्रोटेक्शन के लिए, रिसोर्सेज उनके लिए यूज करने, उसको निकालना, रिसोर्सेज को कंट्रोल करना, अपनी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करना, बाहर की लोगों से कितने सारे काम होते हैं। तो सब मिलजुल कर तभी हर चीज का अलग मिनिस्टर बना दिया गया कि भाई साहब आप पानी संभालिए, वाटर, भाई साहब आप जरा पुलिस डिपार्टमेंट संभाल लीजिए, भाई साहब नहीं आप वुमेन एंड चाइल्ड केयर संभाल लीजिए, अरे मिनिस्टर साहब क्या बात कर रहे हैं आप अर्बन गवर्नेंस संभाल लीजिए। बात समझ रहे हैं? तो ऐसे मिलकर एक, एक इंस्टीट्यूशन जो सब काम करता है अपने लोगों के लिए, इतने सारे काम हमने देखे, डिसीजंस लेना, रोड, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स बनाना, इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाना, ये सब की वजह से हमें चाहिए कि कोई ये सब काम कर सके। तो ये खर्चे कहाँ से होते हैं? हमसे जो टैक्स लिया जाता है ना, वही टैक्स लोगों से लेकर यहाँ पर खर्च किया जाता है। तो जो पैसा हमसे लिया जा रहा है वो हमारे रूलर्स, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स, हमारे डिसीजन मेकर्स हमारे वेलफेयर के लिए खर्च कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आया? लगा इजी? अब हम चलते हैं फर्स्ट टॉपिक की तरफ आपकी Class इस चैप्टर की, that is levels of government. Different levels होगा, एक, दो, first level, second level, third level. तो आइडिया दे देती हूँ। फर्स्ट लेवल पे तो आ जाएगी जी आपकी सेंट्रल Government, सेकेंड लेवल पे आ जाएगी आपकी स्टेट Government, और थर्ड लेवल पे आपकी कौन आ जाएगी? लोकल Government. अब मैं आपको बता देती हूँ सेंट्रल Government हम लोगों को क्यों चाहिए। देखिए इंडिया में, नेशन में कुछ ऐसी चीजें हैं जो कोई भी स्टेट में चले जाओ सेम है। फॉर एग्जाम्पल आप ले लो बैंकिंग, करेंसी सेम है सब जगह पर, हमारी सेम करेंसी यूज की जाती है, नोट, पेपर सब सेम। उसके अलावा आप चले जाओ कम्युनिकेशन, सेम टेलीफोन लाइंस, सब कुछ सेम चल रहा है। ठीक है, डिफेंस की बात कर लो, फॉरेन अफेयर्स की बात कर लो, ये तो नहीं है कि कल को वेस्ट बंगाल करे अरे मैं कनाडा से नाराज हूं, मैं कनाडा की बात नहीं कर रहा। तो अगर फॉरेन अफेयर है मतलब सारी की सारी country as a unit represent कर रही है ना उसको। ये तो नहीं तमिलनाडु बोले अरे आप मेंटेन कर लो जी जो करना है, हम तो नहीं आपके साथ अमेरिका से दोस्ती करने वाले, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये जो है ये सारे के सारी सेंट्रल Government जो दिल्ली पे बैठी है वो कंट्रोल कर रही है, ये फर्स्ट लेवल आ जाता है। अब हम बात करते हैं सेकंड लेवल की, स्टेट Government. अब स्टेट Government के पास जी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि state government day to day काम देखती है, जैसे कि पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक ऑर्डर में रह रही है, तमीज में रह रही है या नहीं, पुलिस स्टेट के कंट्रोल में आ जाती है।
और तो और जो प्रिजन्स हैं उनकी देखरेख भी स्टेट गवर्नमेंट करती है। और जो थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, लोकल गवर्नमेंट है, तो वो एक तरीके की नई लेवल ऑफ गवर्नमेंट जिसे हम थर्ड पढ़ेंगे, बट वो किसके कंट्रोल में आ जाती है? स्टेट के कंट्रोल में। अभी कौन सी होती है लोकल गवर्नमेंट? दो टाइप्स की होती है, शायद आपको पता हो। रूरल एरिया में पंचायत और अर्बन एरिया में एक नाम आप लोगों ने पक्का सुना होगा, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। ठीक है ना, जहां पे इलेक्शन होते हैं, ये देखिए ऐसे इलेक्शन नहीं होते, आपको वोटिंग नहीं पता क्या होता। अरे हाँ हाँ वही तो, मतलब एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है जो इररिस्पेक्टिव ऑफ द स्टेट सारी कंट्री के लिए रूल्स बनाती है। एक होती है आपके पास स्टेट गवर्नमेंट जो स्टेट के लिए रूल्स बनाती है, और एक होती है हमारी लोकल गवर्नमेंट जो लोकल लोगों की डिमांड देखती है, जैसे पंचायती राज। सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन कौन सी चीजें आ जाएंगी? फॉरेन अफेयर्स आ गया, बैंकिंग मतलब करेंसी आ गया, कब किस देश के साथ लड़ाई होनी है, वॉर एंड पीस भी सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है सारा का सारा। बैंकिंग, इंश्योरेंस सब जगह पे सेम, सब स्टेट्स में सेम इंश्योरेंस लगेगा, रेलवे तक, पोस्ट तक सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है। अब ये कंफ्यूज करने के लिए नहीं है, आपको कुछ एक्स्ट्रा चीजें बता दूं। आप ये देखेंगे ये चीजें पूरी स्टेट्स में सेम तरीके से लागू होती है, कहीं इक्का दुक्का ऊपर नीचे नहीं होता। इतनी बात आप लोगों को समझ में आया? तो मतलब हमारे तीन लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, central, state and local government. अब हमारे पास जो टॉपिक रह जाता है वो है लॉज एंड गवर्नमेंट। तो मैं आपको बताती हूँ अब ये लॉज और गवर्नमेंट क्या होते हैं। मुझे पता है काफी लोग कंफ्यूज होंगे, अरे यार मैम ये लॉज टर्म क्या होता है, कानून क्या है, ठीक है। तो पहले मैं आपको बताती हूँ कि लॉ का मतलब क्या होता है। देखिए लॉज का लॉ का मतलब ये होता है किसी तरीके का रूल बना दिया या एक तरीके का सिस्टम ऑफ रूल बना दिया। कौन बनाता है? सरकार बनाती है। एक तरीके की रेगुलेशन लगा दी, ठीक है, एक तरीके की इंस्ट्रक्शन दे दी, डिफरेंट नाम दे दी ना लॉ को, एक तरीके की डायरेक्शन दे दी कि ये ऐसे ही होगा, एक तरीके की गाइडलाइन दे दी, उसको हम क्या कहते हैं? लॉ। तो पूरी कंट्री में जो लॉज बनाती है पूरी कंट्री के लिए वो सेंट्रल गवर्नमेंट आ गई। तो गवर्नमेंट जो है वो लॉज बनाती है, उसके पास पावर है टू मेक डिसीजन, ना केवल लॉ बनाने की बल्कि उसको एनफोर्स करने की। एनफोर्स मतलब उसको लागू करना, उसको इंप्लीमेंट करने की तो पावर गवर्नमेंट के पास है। जैसे अगर किसी के पास लाइसेंस नहीं है और वो बाइक चला रहा है तो ये भी तो लॉ ही है कि भाई फिर तो जेल के पीछे जाओगे अगर लाइसेंस नहीं है आपके पास, ठीक है। तो इसके बारे में और बात करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। अगर आप लोगों को ये सेशन पसंद आया तो please like, share and subscribe. Thank you.